नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Poojagharsansar में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं जल्द से जल्द गर्भधारण करने के कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे आपको बताने वाली हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा असरदार होती हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं है, आपको कोई भी हार्मोनल प्रॉब्लम नहीं है या फिर आपके रिपोर्ट सारे नॉर्मल हैं आपके और आपके पार्टनर के भी, तो आपको जल्द से जल्द गर्भधारण करने के लिए जो स्टीम मैं बताने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाली है फ्रेंड्स। और इस वीडियो को कम्प्लीटली पूरा देखना ताकि आपको जो भी परेशानी आती है गर्भधारण करने से रिलेटेड, अगर आप कई महीनों से ट्राई कर रहे हैं फिर भी आपको सक्सेस नहीं मिल पा रहा है, तो इस वीडियो में आपको बहुत ही नॉलेजेबल इन्फॉर्मेशन मिलेगी और साथ ही साथ आप जल्द से जल्द Pregnancy भी कंसीव कर पाएंगे। फ्रेंड्स, जो नए व्यूवर्स हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्द से जल्द आप Pregnancy कंसीव करना चाहते हैं तो अभी इस चैनल को Subscribe कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर देना ताकि ऐसे ही मोस्ट लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको प्रतिदिन मिलते रहे। फ्रेंड्स, आइए आज का टॉपिक स्टार्ट करें। दोस्तों, यदि आप कई महीनों से प्रयास कर रहे हैं, जल्द से जल्द गर्भधारण करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन फिर भी गर्भधारण नहीं हो पा रहा है, तो कई सारी ऐसी परेशानियां होती हैं जो रिपोर्ट में शो नहीं होती हैं। जब आप मेडिकल ट्रीटमेंट लेते हो, जांच करवाते हो अपनी, तो आपकी रिपोर्ट्स नॉर्मल होती है, फिर भी आपको कंसीव नहीं होता, कई महीनों से प्रयास कर रहे हैं, निराशा ही हाथ लग रही है। तो ऐसे में एक बहुत ही आम परेशानी होती है, बहुत ही छोटी सी परेशानी होती है जो महिला में होती है, वजाइना में। वजाइना के एरिया में सूजन होना, इन्फेक्शन होना, साथ ही साथ एक बहुत ही पतली झिल्ली होती है जो ठीक तरीके से ओपन नहीं हो पाती है, जिसकी वजह से सेल्स ऊपर ही नहीं जा पाते हैं आपके पार्टनर के, और आपको इसी कारण से गर्भधारण नहीं होता है। तो आज मैं आपको 100% नेचुरल तरीका बताने वाली हूँ। आपको पीरियड के दौरान ये वाला जो उपाय है वो इस्तेमाल नहीं करना है। जब आप पीरियड बिल्कुल आपका आके चला जाए उसके बाद आपको क्या करना है कि एक अच्छे इतने बड़े बर्तन में पानी डालिए और उसको गर्म कर लीजिए। इसमें आपको कुछ चीज़ें मिलानी है, 5 से 6 तुलसी के पत्ते मिला लीजिए, एक स्टिक दालचीनी का मिला लीजिए और साथ ही साथ इसमें मिलाइए आप करी के पत्ते, 4-5 करी के पत्ते और 4-5 बूंद कैस्टर ऑयल। ये सारी चीज़ें मिलाने के बाद इसको अच्छे से गर्म कर लीजिए कि इसमें से अच्छे से स्टीम निकलने लग जाए। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद आपको बहुत ही अच्छे से आराम से केयरफुली फ्रेंड्स, इसके बाद जो ये स्टीम वाटर है इसको किसी भी आप केयरफुली प्लेस पे रख लीजिए और आपको स्टीम लेना है। आप वीक में इसे 3 से 4 बार कर सकते हैं। नेचुरल तरीका होता है कि जो भी डेड सेल्स होते हैं या झिल्लियाँ आपकी ठीक से ओपन नहीं हुई है तो हो जाएगी। साथ ही साथ जो आपकी स्किन होती है वजाइना एरिया की वो भी नरम हो जाती है, जिसकी वजह से सेल्स आराम से ऊपर की ओर जा सकते हैं। तो ये आपको करीब 10 से 15 मिनट लेना है। बहुत ज़्यादा गर्म वाटर नहीं होना चाहिए कि आपके पैर जल जाएं। बहुत कॉन्शियसनेस और केयरफुली आपको ये सारी चीज़ें करनी है और इससे आपको बहुत ही नेचुरल तरीके से फ़ायदा मिलेगा। साथ ही साथ जिन महिलाओं को खुजली की परेशानी होती है, इन्फेक्शन है अगर आपको, तो भी ये दूर करेगा बहुत ही आसान तरीके से और इसमें आपको एक रुपये भी खर्च नहीं करना है फ्रेंड्स। तो ये तरीका ज़रूर अपनाइएगा, इससे बहुत ही अच्छा बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। जल्द से जल्द आपको Pregnancy भी गेन हो जाएगी फ्रेंड्स।
और फ्रेंड्स साथ ही साथ ओवुलेशन के दिनों को ट्रैक करना स्टार्ट करिए। ये जब आप रेमेडी यूज़ करेंगे उसके बाद ओवुलेशन के दौरान ही आपको बेस्ट रिजल्ट मिल पाएगा साथ में रहने पे। तो ये जो आपको तरीका मैंने होममेड बताया है, होम रेमेडी बताई है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है। बहुत प्राचीन ज़माने से इन सारी चीज़ों को लोग यूज़ में ला रहे हैं और पहले के ज़माने में मेडिसिन्स नहीं होती थी तो जो भी प्रॉब्लम आती थी Pregnancy गेन करने में तो ऐसे नेचुरल तरीके से ही दूर किया जाता था। तो फ्रेंड्स ये आई रियली होप कि आप पे बहुत अच्छा वर्क करेगा, आप जल्द से जल्द Pregnancy गेन कर पाएंगे। और अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर ओवुलेशन ट्रैक नहीं कर पाते हैं तो कई सारे वीडियो के प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिलेंगे जो ओवुलेशन आपको बहुत ही आसान तरीके से ट्रैक कराने में हेल्प करेंगे फ्रेंड्स। और साथ ही साथ वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना ताकि उन तक भी नॉलेजेबल वीडियो पहुंच पाए और उनकी भी थोड़ी मदद हो पाए। लाइक जरूर करना, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को जरूर करना। आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, नमस्कार।